मैं डॉक्टर इकबाल, सह आचार्य इतिहास विषय, राजकीय महाविद्यालय झालावाड़। हमने अपने पिछले वीडियो में ये पढ़ा था कि पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठों को पराजित होना पड़ा और इसके परिणामस्वरूप मराठा शक्ति लंबे समय के लिए जो है सुप्त प्राय हो गई। लेकिन इसी के कुछ समय बाद मराठा राज्य में दो महान व्यक्तित्व उत्पन्न हुए, उसमें एक Nana phadanwish और दूसरा महादजी सिंधिया का नाम प्रमुख है। इन दोनों ने मराठा साम्राज्य को पुनः उठ खड़े होने में मदद प्रदान की। तो आज हम बात करेंगे Nana phadanwish के बारे में और मराठा साम्राज्य में उनका क्या भूमिका उनकी रही। नाना का जन्म 12 फरवरी 1742 ईस्वी को एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था तथा उनके बचपन का नाम बालाजी था। उनके पिता का नाम जनार्दन था, इसलिए मराठी परंपरा के अनुसार उन्हें बालाजी जनार्दन कहा जाता था। पेशवा माधवराव प्रथम ने उनको फडणवीस अर्थात पेशवाई की आय व्यय का हिसाब रखने के पद पर नियुक्त किया। वित्तीय प्रबंध का उत्तरदायित्व नाना के पास होने के कारण उसका महत्व बढ़ता चला गया। नाना शारीरिक रूप से कमजोर था तथा सैन्य संचालन में भी सक्षम नहीं था, अतः उसे सैनिक अभियानों में नहीं भेजा जाता था। वे दरबार में रहकर ही अपने निर्देशन का काम किया करता था। सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में पेशवा माधवराव की मृत्यु के बाद उसका छोटा भाई नारायण राव पेशवा के पद पर बैठा, परंतु उसके चाचा रघुनाथ राव यानी राघोबा ने अगस्त सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में उसका वध करवा दिया तथा स्वयं पेशवा बन गया। परंतु Nana phadanwish, सखाराम बापू, मोरबा आदि Maratha Netaओं ने राघोबा को पेशवा मानने से इनकार कर दिया। अतः उन्होंने बारह सदस्यों की एक समिति बारह भाई सभा का गठन कर शासन संचालन शुरू किया। नारायण राव की विधवा पत्नी गंगाबाई को राज्य की अधिकारिणी बनाया गया। सखाराम बापू को प्रमुख कार्यकारी तथा नाना को उसका सहायक बनाया गया। नाना समस्त सत्ता अपने हाथ में केंद्रित करना चाहता था, अतः धीरे धीरे उसने बारह भाई समिति के सभी सदस्यों को पद से हटाकर शासन की समस्त शक्ति अपने हाथों में केंद्रित कर ली। नाना की ये प्रवृत्ति मराठा राज्य के लिए बड़ी घातक सिद्ध हुई, क्योंकि पेशवा धीरे धीरे शक्तिहीन होता जा रहा था और नाना स्वयं सैन्य संचालन नहीं कर सकता था। नाना के सामने सबसे प्रमुख समस्या ये थी कि मराठा संघ की एकता कैसे बनाए रखें और राघोबा पर नियंत्रण कैसे करें। साथ ही अंग्रेजों के बढ़ते हुए प्रभाव को भी उसे रोकना था। नारायण राव की मृत्यु के बाद उसके एक पुत्र का जन्म हुआ, माधवराव द्वितीय उसे नाम दिया गया और उसे पेशवा घोषित कर दिया गया। उसके लालन पालन तथा शासन संचालन की शिक्षा देने का दायित्व भी नाना ने निभाया।
अब हम बात करेंगे मराठा राजनीति में दलबंदी की या उनमें कलह की। तो नाना के साथ राघोबा के कैसे संबंध थे और किस प्रकार उनमें विवाद हुआ? तो पेशवा माधवराव द्वितीय को जब पे, पेशवा बनाया गया उस अवसर पर राघोबा के समर्थक सरदारों ने नाना से समझौता करने का प्रयास किया। इसके विपरीत नाना जो है उनसे कोई समझौता नहीं करना चाहता था और उसने राघोबा के खिलाफ एक सेना संघर्ष के लिए भेज दी। दिसंबर सत्रह ईस्वी में थाना के निकट राघोबा पराजित हुआ और वह सूरत की ओर भाग गया। वहाँ उसने कंपनी सरकार से सहायता की मांग की, याचना की। अतः अंग्रेज़ों तथा राघोबा के बीच मार्च सत्रह ईस्वी में एक संधि हुई, जिसे नाम दिया गया सूरत की संधि। इस संधि के अनुसार अंग्रेज़ों ने अंग्रेज़ों ने राघोबा को पेशवा बनाने का आश्वासन दिया तथा राघोबा ने अंग्रेज़ों को सालसेट, बसीन आदि क्षेत्र देने का वचन दिया। इस संधि का परिणाम ये निकला कि आंगल मराठा युद्धों का सूत्रपात वहाँ पर हुआ। यानी ये संधि अंग्रेज़ों और मराठों के बीच संघर्ष का कारण आगे बनी। प्रथम आंगल मराठा संघर्ष के दौरान अनेक छोटे मोटे संघर्ष बीच बीच में होते रहे और अंग्रेज़ों को मराठों से एक अपमानजनक समझौता करना पड़ा क्योंकि मराठों से अंग्रेज़ तीनों ओर से घिर गए थे और वो उनसे लंबे समय तक युद्ध नहीं चला सकते थे। और ये समझौता बड़गांव नामक जगह पर हुआ और ये समझौता हुआ था 19 जनवरी सत्रह ईस्वी को। लेकिन हेस्टिंग्स ने इसको स्वीकार नहीं किया और मराठों के खिलाफ उसने दो सेनाएँ भेजी। Nana phadanwish को जब अंग्रेज़ों के आक्रमण की सूचना मिली, तब उसने नागपुर के भोसले, हैदराबाद के निज़ाम और मैसूर के हैदर अली के साथ मिलकर एक ब्रिटिश विरोधी संघ की स्थापना की। परंतु ब्रिटिश गवर्नर हेस्टिंग्स ने अपनी कूटनीति का परिचय देते हुए निज़ाम और भोसले को मराठों से अलग कर दिया। अंग्रेज़ों के साथ हुए इस पूरे संघर्ष काल में नाना महाजी सिंधिया के साथ सहयोग करता रहा। किंतु अंग्रेज़ों और मराठों के बीच सालबाई की संधि 17 मई सत्रह ईस्वी को हुई और इस संधि के संबंध में उनके बीच तीव्र मतभेद उत्पन्न हो गए। सालबाई की संधि की शर्तों को तय करने का श्रेय महाजी को दिया जाता था और इससे महाजी को एक स्वतंत्र शासक की स्थिति प्राप्त होती थी। इससे नाना की अधिकार लालसा तथा महत्वाकांक्षा को बड़ा धक्का लगा। अपने अतः अपनी मृत्यु तक नाना इसी कोशिश में लगा रहा कि महाजी का प्रभाव न बढ़ने दिया जाए। यद्यपि ये उसकी ये नीति मराठा राज्य के लिए काफ़ी नुकसानदेह साबित हुई, बहुत घातक सिद्ध हुई। अब हम बात करेंगे मराठों के पड़ोसी राज्य मैसूर के प्रति नाना की क्या नीति रही।
अंग्रेज़ों के साथ हुए संघर्ष काल में नाना ने मैसूर के शासक हैदर अली का सहयोग लिया था। उसने ब्रिटिश सैनिक शक्ति को विभाजित करने के उद्देश्य से हैदर अली को कर्नाटक पर आक्रमण करने की सलाह दी। हैदर अली ने तुरंत कर्नाटक पर आक्रमण कर दिया। नाना की ये चाल सफल हुई क्योंकि इसके बाद से अंग्रेज़ों को निरंतर पराजित होना पड़ा। अंततः अंग्रेज़ों को एक संधि करने के लिए बाध्य होना पड़ा। दोनों पक्षों के बीच, यानी अंग्रेज़ों और मराठों के बीच 17 मई सत्रह ईस्वी को सालबाई की संधि हुई। इस संधि की चौथी शर्त को लेकर महाजी और Nana phadanwish में विवाद उत्पन्न हो गया। इसमें यह अंग्रेज़ों की ओर से प्रस्ताव रखा गया कि संधि को स्वीकार करने के छः महीने के अंदर ही हैदर अली जीते हुए सभी ब्रिटिश प्रदेश अंग्रेज़ों को लौटा देगा। इसके अलावा वह अंग्रेज़ों, पेशवा व कर्नाटक के नवाब के विरुद्ध युद्ध में भी शामिल नहीं होगा। यदि वह संधि की शर्तों के अनुसार व्यवहार नहीं करेगा तो महाजी हैदर अली के खिलाफ अंग्रेज़ों का साथ देगा। नाना की हैदर अली से गहरी मित्रता थी। जिस मित्र ने परास्त होते हुए मराठों का साथ दिया था, उस सच्चे मित्र को Nana phadanwish संधि की चौथी शर्त को स्वीकार करके धोखा कैसे दे सकता था? जिस समय सालबाई की संधि हुई, हैदर अली तब भी अंग्रेज़ों के खिलाफ संघर्ष में जुटा हुआ था। अतः छः महीने तक जब तक कि हैदर अली संघर्षरत रहा, नाना ने संधि पर हस्ताक्षर नहीं किए। परंतु जब दिसंबर सत्रह में हैदर अली की मृत्यु हो गई और अंग्रेज़ों को भारत से बाहर निकालने का उनका स्वप्न चूर चूर हो गया, तब विवश होकर उन्होंने 20 दिसंबर सत्रह को सालबाई की संधि पर हस्ताक्षर कर दिए। हैदर अली की मृत्यु के बाद महाजी उसके पुत्र टीपू के प्रति भी मैत्रीपूर्ण नीति चाहता था। किंतु नाना ने टीपू की शक्ति को कुचलने के लिए अंग्रेज़ों से सहयोग की नीति अपनाई। अतः टीपू ने अंग्रेज़ों के साथ मंगलोर की संधि कर ली और इस संधि के बाद उसने मराठों पर आक्रमण किया। इस अवसर पर नाना ने अंग्रेज़ों से सैनिक सहायता मांगी, लेकिन कार्नवालिस ने सेना को, सॉरी, कार्नवालिस ने नाना को सैनिक सहायता देने से इनकार कर दिया। लेकिन जब कार्नवालिस ने टीपू के विरुद्ध सैनिक अभियान करने से पहले मराठों की सहायता मांगी, तब महाजी के मना करने के बावजूद नाना अंग्रेज़ों को सैनिक सहायता देने के लिए तैयार हो गया। टीपू को पराजित करने के बाद अंग्रेज़ों ने टीपू से जो संधि की, उसके अनुसार मराठों को कुछ क्षेत्र उपलब्ध हुए, यानी उन्हें कुछ क्षेत्रीय फायदा हुआ, किंतु इसके परिणाम मराठों के लिए बड़े हानिकारक सिद्ध हुए, क्योंकि दक्षिण में अब शक्ति संतुलन बिगड़ चुका था और भविष्य में मराठों को अंग्रेज़ों से अकेले ही सामना करना पड़ा। यानी एक और शक्ति जो अंग्रेज़ों के खिलाफ संघर्ष कर रही थी, मैसूर के टीपू और हैदर अली की, वो शक्ति समाप्त हो गई, तो अब सीधे सीधे अंग्रेज़ों और मराठों का सामना भविष्य में होना था। Nana phadanwish के मरा, मराठा संघ से कैसे संबंध रहे, इसकी चर्चा हम करेंगे। इसके अंतर्गत मराठा संघ के सरदारों के पारस्परिक द्वेष व फूट के कारण मराठा संघ के अस्तित्व को खतरा उत्पन्न हो गया था। ऐसी स्थिति में नाना की ज़िम्मेदारी थी कि वे सभी सरदारों से विशेषकर महाजी के साथ सहयोग करें, लेकिन नाना ने इसके बजाय प्रत्येक मराठा सरदार को संदेह की दृष्टि से देखा। सत्रह सौ बयानवे ईस्वी में जब महाजी उत्तर भारत से पूना के लिए रवाना हुआ तो नाना को ये शक हुआ कि महाजी पूना पर नियंत्रण स्थापित करना चाहता है। अतः उसने कार्नवालिस से सैनिक सहायता की मांग की, लेकिन कार्नवालिस ने इनकार कर दिया। महाजी सत्रह सौ बानवे से सत्रह सौ चौरानवे ईस्वी तक पूना में रहा, लेकिन नाना ने कभी भी महाजी से मराठा संघ की समस्याओं की चर्चा नहीं की। नाना का तो एकमात्र उद्देश्य यही रहा कि पूना दरबार में महाजी के महत्व को बढ़ने न दिया जाए। नाना राघोबा के साथ भी कोई समझौता नहीं करना चाहता था। उसकी विरोध भावना इतनी तीव्र थी कि सत्रह सौ पचानवे ईस्वी में माधवराव द्वितीय की मृत्यु के बाद मृत पेशवा की इच्छा के बावजूद राघोबा के पुत्र बाजीराव द्वितीय को पेशवा बनाने को वह तैयार नहीं हुआ। इसका कारण ये था कि राघोबा ने सत्रह सौ बासठ तिरसठ ईस्वी में नाना को फडणवीस के पद से हटा दिया था। इससे स्पष्ट है कि नाना में प्रतिशोध की भावना बहुत प्रबल थी और वह अपने विरोधियों को कभी माफ़ नहीं करता था। नाना की इस नीति के कारण विभिन्न मराठा सरदार पेशवा के नियंत्रण से मुक्त होने की सोचने लगे, जिसके फलस्वरूप मराठा संघ की एकता को खतरा उत्पन्न हो गया। पेशवा के साथ Nana phadanwish के क्या संबंध रहे, इसकी हम बात करेंगे। तो पेशवा माधवराव द्वितीय, पेशवा माधवराव पेशवा माधवराव द्वितीय का पालन पोषण नाना की देखरेख में हुआ था, किंतु नाना ने पेशवा को सैनिक एवं प्रशासनिक शिक्षा नहीं दिलवाई, अतः वह अपने पद का उत्तरदायित्व ही नहीं संभाल सका। नाना इस बात से डरता था कि यदि पेशवा अपने पद के उत्तरदायित्व को संभालने योग्य बन गया तो शासन की बागडोर उसके हाथों से छिन जाएगी। पेशवा की समस्त दिनचर्या ही नाना द्वारा नियंत्रित थी। ऐसी परिस्थितियों में पेशवा में मराठा संघ के नेतृत्व की क्षमता का विकास होना संभव नहीं था। सत्रह सौ पचानवे ईस्वी में मराठों ने निज़ाम को खरदा के युद्ध में पराजित किया था। इस अवसर पर पेशवा भी युद्ध स्थल में मौजूद था तथा उसने बाजीराव द्वितीय से संपर्क स्थापित करने का प्रयास किया। जब नाना को अपने गुप्तचरों से ये सूचना मिली तो उसने पेशवा को बुरी तरह फटकारा और अपमानित किया। इसके बाद नाना ने उसके चारों ओर गुप्तचरों का जाल बिछा दिया।
इतना अपमानित होने से पेशवा को इतनी आत्मग्लानि हुई कि अक्टूबर सत्रह सौ पचानवे ईस्वी में उसने छत से कूदकर आत्महत्या कर ली। तो इस प्रकार पेशवा के साथ उसके संबंध अच्छे नहीं रहे। अब हम बात करते हैं पेशवा के उत्तराधिकार का प्रश्न और उसके प्रति नाना का क्या दृष्टिकोण रहा। तो सत्रह सौ पचानवे ईस्वी में पेशवा माधवराव द्वितीय की निसंतान मृत्यु हो गई थी, लेकिन उसकी इच्छा बाजीराव द्वितीय को अपना उत्तराधिकारी बनाने की थी, लेकिन नाना राघोबा के किसी भी पुत्र को पेशवा बनाने के लिए तैयार नहीं था। वह बाजीराव के छोटे अल्पवयस्क भाई चीमा जी को माधवराव की पत्नी को गोद दिलवाकर उसे पेशवा बनाना चाहता था। किंतु महादजी के उत्तराधिकारी दौलतराव सिंधिया ने बाजीराव का पक्ष लिया। चीमा जी के अल्पवयस्क होने के कारण सत्ता नाना के हाथ में ही रहती, इसलिए वो चीमा जी को पेशवा बनाना चाहता था। वैसे रिश्ते में भी चीमा जी माधवराव की पत्नी के ससुर थे, इसलिए ससुर को गोद लिया जाना धर्मशास्त्र के विपरीत था। नाना ने अपने स्वार्थ को पूरा करने के लिए धर्मशास्त्र या सामाजिक नियमों को भी छोड़ दिया था। कुछ समय बाद बाजीराव ने नाना को आश्वासन दिया कि वे नाना को अपना मुख्यमंत्री बना देगा, तो नाना ने बाजीराव का पक्ष ग्रहण कर लिया। तब सिंधिया ने नाराज होकर चीमाजी का पक्ष ग्रहण कर लिया। यानी ये सारी गुटबंदी जो है पूना दरबार में चल रही थी। वास्तव में नाना ने फडणवीस पद पर कार्य करते हुए नौ करोड़ रुपए की संपत्ति जमा कर ली थी, जिसकी रक्षा वह किसी भी तरह करना चाहता था। पेशवा बनने के बाद बाजीराव ने अपने वचन को तोड़ते हुए सत्रह सौ सत्तानवे ईस्वी के अंत में नाना को बंदी बना लिया, किंतु सत्रह सौ अट्ठानवे ईस्वी में उसे छोड़ दिया गया। स्वास्थ्य में गिरावट की वजह से 13 मार्च 1800 को नाना की मृत्यु हो गई। अब हम बात करते हैं Nana phadanwish की अंग्रेजों के प्रति नीति की। तो सालबाई की संधि से पहले नाना का रुख स्पष्टतः ब्रिटिश विरोधी था, किंतु सालबाई की संधि के बाद मराठा संघ में अपने प्रभाव को सर्वोपरि बनाए रखने के लिए वह अंग्रेजों से मित्रता करना चाहता था। महादजी मराठों के प्रभाव को उत्तर भारत में फैलाना चाहता था, जबकि नाना का कार्य क्षेत्र दक्षिण भारत तक सीमित था। नाना ने अंग्रेजों को टीपू के खिलाफ सैनिक सहायता दी थी, जिसका परिणाम मराठों के लिए हानिकारक सिद्ध हुआ। इसी प्रकार महादजी की बढ़ती हुई शक्ति से आतंकित होकर उसने कॉर्नवालिस से भी सहायता मांगी। इसका मतलब ये हुआ कि वह अंग्रेजों की सहायता से अपनी सत्ता सुरक्षित रखना चाहता था। सत्रह सौ अट्ठानवे ईस्वी में जब वह पुनः फडणवीस के पद पर नियुक्त हुआ, तब भी उसने इस बात की कोशिश की कि अंग्रेज और निजाम उसके पद की सुरक्षा की गारंटी दे। उपरोक्त तथ्य ये दर्शाते हैं कि नाना महादजी की इच्छा के विरुद्ध अंग्रेजों से मैत्रीपूर्ण संबंध बनाए रखना चाहता था। अपनी सत्ता सुरक्षित रखने के लिए उसने मराठा संघ के हितों को भी तिलांजलि दे दी थी। अब हम नाना के व्यक्तित्व का मूल्यांकन करेंगे तो 18वीं सदी में मराठों को अंग्रेजों व मैसूर राज्यों से निरंतर संघर्ष करना पड़ा था। ऐसी स्थिति में मराठों का नेतृत्व ऐसे व्यक्ति के पास होना चाहिए था जो सैन्य संचालन में दक्ष हो।
दुर्भाग्यवश नाना सैनिक नेतृत्व में दक्ष नहीं था। इसके बावजूद उसने कभी भी किसी कुशल सेना संचालक पर, सैन्य संचालक पर विश्वास नहीं किया। पेशवा नारायण राव की मृत्यु से उत्पन्न संकट में नाना की भूमिका महत्वपूर्ण रूप से उभर कर सामने आई थी, किंतु सत्रह सौ बयासी ईस्वी के बाद तो नाना में वैसी योग्यता के चिन्ह मात्र भी दिखाई नहीं दिए। वस्तुतः मराठा संघ के पतन के लिए नाना की नीतियाँ काफ़ी हद तक उत्तरदायी साबित हुई। वह अंग्रेजों के बढ़ते हुए खतरे को समझ ही नहीं सका। उसने पेशवा माधवराव द्वितीय पर कठोर नियंत्रण रखकर मराठा संघ को बहुत कमजोर स्थिति में लाकर छोड़ दिया। उसने महादजी को कभी महत्व नहीं दिया, जबकि वह मराठा संघ का सर्वाधिक योग्य सरदार था। वस्तुतः उसने मराठा राज्य में किसी नेता को आगे बढ़ने नहीं दिया, उसकी शक्ति को उभरने नहीं दिया। अपनी महत्वाकांक्षाओं के बावजूद वह अपने व्यक्तित्व और नीति की निपुणता के कारण लगभग आधी शताब्दी तक मराठा राज्य में छाया रहा। Nana phadanwish के जीवनी लेखक हर्डीकर ने उनकी तुलना एक वट वृक्ष से की है, जिसकी विशाल और सघन छाया में लोग विश्रांति, शांति और सुख प्राप्त कर सकते हैं, किंतु जो अपने आसपास किसी भी अन्य वृक्ष को पनपने नहीं देता। दुर्भाग्यवश नाना का काल मराठा राज्य के पतन का काल था तथा पतन के लिए सभी आवश्यक परिस्थितियों का निर्माण हो चुका था। मराठा सरदार आदर्शहीन व सिद्धांतहीन हो चुके थे तथा राज्य हित की भावना भी नष्ट हो चुकी थी। तो ऐसी स्थिति में Nana phadanwish ने अपनी तरफ से कोशिश की कि वो मराठों, मराठा साम्राज्य को संभाल के रख पाए, लेकिन दरबारी गुटबंदी में वे उलझा रहा और उसकी व्यक्तिगत महत्वाकांक्षाओं ने अंततः मराठा राज्य को पतन के कगार पर पहुंचा दिया। धन्यवाद।